सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे आगे आने वाले सभी यूट्यूब अपडेट्स, वीडियोस, नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।
नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर विक्रम सिंह Parishkar World में आप सभी का स्वागत करता हूं। हमारा Rajasthan Police Constable को लेकर के एक मॉडल पेपर पहले हुआ था, उसमें कुछ संभावित प्रश्नों की चर्चा हम लोगों ने की थी। आज मैं ऐसे ही कुछ संभावित प्रश्न लेकर के आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ। यह हमारा Model Test Paper दूसरा है और हमारा विषय जो है वह है महिला और बच्चों के प्रति अपराध और उनसे संबंधित कानूनी प्रावधान। दोस्तों, हमारा पहला प्रश्न हमारे सामने उपस्थित है, केवल दहेज लेना, केवल दहेज लेना व देना किस अधिनियम के तहत आता है? दोस्तों, हमने हमारी पहली क्लास में पढ़ा था कि हमारी जो संसद के द्वारा जो दहेज अधिनियम 1961 के अंदर जो तैयार किया गया, उसके अंदर ये कहा गया था, ये प्रावधान किया गया था कि दहेज लेना और देना दोनों ही दंडनीय अपराध होगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब है दहेज अधिनियम 1961। भारतीय दंड संहिता की जो धारा चार सौ अट्ठानवे ए है वो इसका सही आंसर नहीं है। महिलाओं को संरक्षण अधिनियम 2005 भी इसके संबंध में नहीं है और IT act की धारा सड़सठ और अड़सठ ये भी इसके संबंध में नहीं है। तो इसका सही जवाब होगा दहेज अधिनियम 1961। हमारा अगला प्रश्न हमारे सामने है, जब कोई किसी अस्पताल का प्रबंधक या कर्मचारी होते हुए अपनी शासकीय स्थिति का लाभ उठाकर अस्पताल में किसी स्त्री के साथ मैथुन करेगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर दो तीन चीज़ें हैं, अस्पताल का प्रबंधक है या कर्मचारी है और अपनी शासकीय स्थिति का लाभ उठाता है और किसी स्त्री के साथ मैथुन करता है तो किस धारा के तहत दंडनीय होगा? दोस्तों, इसके लिए जो व्यक्ति किसी विधिक पद को धारण करता है और अपनी शासकीय स्थिति का गलत तरीके से लाभ उठा करके और अपने उसी परिसर के अंदर, जिस परिसर के अंदर वो विधिक पद को धारण करता है, उसी परिसर के अंदर किसी स्त्री के साथ मैथुन आदि ऐसी कोई क्रिया की जाती है तो उसके लिए जो दंड का प्रावधान है वो आईपीसी की धारा तीन सौ छिहत्तर ग के अधीन किया गया है। तो इसका सही जवाब है आईपीसी की धारा तीन सौ छिहत्तर ग। अगला प्रश्न हमारा है, राजस्थान राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग का अध्यक्ष है लोचन कुमार, रंगनाथ मिश्र, संगीता बेनीवाल, दिया कुमारी। दोस्तों, हमारा जो राजस्थान राज्य का जो बाल संरक्षण आयोग है, इसका जो अध्यक्ष अभी बनाया गया था वो थी हमारी श्रीमती संगीता जी बेनीवाल। तो सही जवाब है संगीता बेनीवाल। अगला प्रश्न हमारा है, घरेलू हिंसा के मामले में कौन शिकायत दर्ज करा सकता है? जो घरेलू हिंसा के मामले आते हैं उनमें शिकायत दर्ज करवाने का अधिकार और शक्ति किस व्यक्ति को प्राप्त है, इसको लेकर के प्रश्न है। पीड़ित स्वयं, पहला ऑप्शन है कि पीड़ित स्वयं जो है वो शिकायत दर्ज करवा सकता है, मुकदमा दर्ज करवा सकता है। वह व्यक्ति जो घटना में शामिल हो, दोस्तों वह सभी व्यक्ति जो येन केन प्रकार घटना में शामिल रहे हों या घटना के भाग रहे हों। और तीसरा है पीड़ित का संबंधी, पीड़ित से संबंधित कोई भी व्यक्ति, उसका पारिवारिक सदस्य, उसका रिश्तेदार, उसका नातेदार, जो भी व्यक्ति है। और अगला ऑप्शन है उपयुक्त सभी। तो दोस्तों हमारा जो घरेलू हिंसा के मामलों में शिकायत दर्ज करवाने का अधिकार जो है इन सभी व्यक्तियों को प्राप्त है। पीड़ित व्यक्ति स्वयं भी करवा सकता है, घटना में शामिल कोई भी व्यक्ति इस मामले की शिकायत दर्ज करवा सकता है और पीड़ित का कोई रिश्तेदार, नातेदार या पारिवारिक सदस्य भी इस प्रकार के मामले में शिकायत दर्ज करवा सकता है। तो सही आंसर होगा उपयुक्त सभी। हमारा अगला प्रश्न है, किस अनुच्छेद के अनुसार 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों का कारखानों में नियोजन पर निषेध है? किस उम्र के, किस अनुच्छेद के अनुसार 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों का कारखानों में नियोजन पर निषेध किया गया है? दोस्तों अनुच्छेद 24 भारतीय संविधान का जो तीसरा मूल अधिकार है शोषण के विरुद्ध अधिकार, जिसमें आर्टिकल 23 और 24 है। आर्टिकल 24 जो है वो बच्चों को संरक्षण देने का काम करता है और इसमें उल्लेखित किया गया है कि संसद जो है बच्चों को संरक्षण देने के लिए, बच्चों के शोषण को रोकने के लिए कानून निर्मित कर सकती है और संसद द्वारा एक कानून निर्मित किया गया है कि वो चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को कारखानों में नियोजित पर निषेध करेगी, इसको दंडनीय अपराध घोषित किया गया है। तो इसका जवाब है अनुच्छेद चौबीस। अगला प्रश्न हमारा है, यौन अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत अपराधों का विचारण किसके द्वारा किया जाता है? दोस्तों यौन अपराधों से संबंधित जो भी मामले आते हैं उन मामलों के अंदर उसके अंतर्गत जो अपराध जो हुआ है उसका विचारण, उसकी ट्रायल जो है, उस मुकदमे का जो विचारण किया जाएगा वो कौन से न्यायालय में किया जाएगा, इस प्रकार का यह प्रश्न है। पहला ऑप्शन है मुंसिफ न्यायालय, दूसरा ऑप्शन है जिला न्यायालय, तीसरा ऑप्शन है विशेष न्यायालय और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इस प्रकार के जो बच्चों के यौन अपराधों से संबंधित जो मामले आते हैं उनके लिए प्रावधान किया गया है कि इसके लिए सरकार जो है विशेष न्यायालयों की स्थापना करेगी और इन विशेष न्यायालयों में इस प्रकार के मामलों का विचारण किया जाएगा। तो इसका सही जवाब होगा विशेष न्यायालय। अगला प्रश्न, यदि किसी महिला की दहेज के कारण मृत्यु हो जाती है, यदि किसी महिला की दहेज के कारण मृत्यु हो जाती है तो दहेज निषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के तहत किस धारा में मुकदमा दर्ज किया जाता है? दोस्तों दहेज मृत्यु के मामलों के लिए हमारी भारतीय दंड संहिता की जो धारा है वह है तीन सौ चार बी, अर्थात किसी महिला की दहेज की मांग को लेकर के अगर मृत्यु कारित हो जाती है तो हमारे जो दहेज निषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के तहत यह दंडनीय अपराध होगा और ये अपराध का जो निर्धारण किया जाएगा वो आईपीसी की धारा 304 बी के तहत किया जाएगा। तो इसका सही आंसर है भारतीय दंड संहिता की धारा 304 बी। अगला प्रश्न है, राजस्थान सरकार द्वारा सती रोकथाम अधिनियम कब बनाया गया? दोस्तों राजस्थान की सरकार ने सती प्रथा को, राजस्थान से सती प्रथा को निषेध करने के लिए, सती प्रथा की स्थितियों को जो है निषेधित करने के लिए, इस प्रकार की चीज़ों को समाप्त करने के लिए राजस्थान सरकार के द्वारा उन्नीस सौ सतासी के अंदर सती रोकथाम अधिनियम का निर्माण किया गया था। तो इसका सही आंसर है उन्नीस सौ सतासी। अगला प्रश्न है, किस अनुच्छेद के तहत राज्य के बच्चों के हितों की रक्षा के लिए विशेष प्रावधान बनाने का अधिकार दिया गया है? दोस्तों, हमारा जो भारत का संविधान है उसका अनुच्छेद जो पंद्रह का सब क्लोज तीन है वो ये कहता है कि राज्य के द्वारा बच्चों और महिलाओं के हितों की पूर्ति करने के लिए विशेष प्रकार के प्रावधान निर्मित किए जा सकते हैं। तो बच्चों के हित के लिए और महिलाओं के हितों के लिए भारत का संविधान का अनुच्छेद पंद्रह सब क्लोज तीन राज्य को ये निर्देशित करता है कि विशेष प्रावधान निर्मित किए जा सकते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, बालकों का यौन अपराधों से संरक्षण अधिनियम दो हज़ार बारह में अपराध की श्रेणी में आते हैं। यानी बालकों का जो यौन अपराधों से संरक्षण देने के लिए संसद के द्वारा दो हज़ार बारह में जो अधिनियम बनाया गया था उसमें अपराध की श्रेणी में कौन आते, इस प्रकार का एक प्रश्न है। बच्चों के यौन अंगों में प्रवेश से जुड़े मामले, अर्थात बच्चों के यौन अंग जो हैं उनमें प्रवेशन से संबंधित मामले। और दूसरा है बच्चों के शारीरिक संपर्क से जुड़े मामले, बच्चों के शारीरिक किसी भी प्रकार का शारीरिक संपर्क उससे जुड़े मामले। और तीसरा ऑप्शन है बच्चों के प्रति कानूनी जिम्मेदारी नहीं निभाने से जुड़े अपराध। बच्चों के प्रति किसी भी प्रकार की कानूनी जिम्मेदारी अगर उनके अभिभावक, उनके माता-पिता, उनके संरक्षक के द्वारा नहीं निभाई जाती है तो ऐसे मामले। और अगला ऑप्शन है उक्त सभी। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं, बालकों के यौन अपराधों से संरक्षण अधिनियम दो हज़ार बारह जो बनाया गया था वो बालकों को हर प्रकार से संरक्षण देने का काम करता है। इसमें चाहे बच्चों के अंगों में प्रवेश से जुड़े अपराध हों, चाहे बच्चों के शारीरिक संपर्क से जुड़े अपराध हों, चाहे संरक्षक अभिभावक के द्वारा बच्चों के प्रति कानूनी जिम्मेदारी नहीं निभाने से संबंधित मामले हों, ये सभी प्रकार के मामले जो हैं दो हज़ार बारह के बालकों के यौन अपराधों से संरक्षण अधिनियम के तहत जो हैं अपराध की श्रेणी में माने जाते हैं। इसलिए इसका सही आंसर होगा उक्त सभी। दोस्तों, ये कुछ प्रश्न लेकर के मैं उपस्थित हुआ और मैं आशा और विश्वास है कि इस प्रकार के प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। धन्यवाद।
सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे आगे आने वाले सभी यूट्यूब अपडेट्स, वीडियोस, नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।